अगर खामी मिली तो सकती से निटा जाएगा सुप्रिम कोर्ट ने नोटिस का दो हफते में जवाब मांगा है मामले की अगली सुनवाई अब आठ जुलाई को होगी सुप्रिम कोर्ट में दो नई याचिका है पुरानी याचिका से जोड़ी है सुप्रिम कोर्ट में पूरी तरह से क्लियर कहा है कि हम स्टुडेंट्स की मेहनत को बकू भी समस्ते हैं और किसी भी तरह की लापरवाही से वो बरदाश्ट नहीं है, सक्ति से निपटना भी जानते हैं आपको ये बता दे कि 8 जुलाई को मामले की अखली सुनवाई होने जा रही है, जहां नीप को लेकर पूरे देश में घमासान मचा हुआ है, राजनेतिक गल लगातार इस पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है, आज नीप को लेकर सु जीरो प्रतिशत भी अगर खामी यहां पर पाई जाती है, तो हम उस पर सकती से नप्टेंगे, निप्टेंगे, फिलाल आपको बता दे कि अब अगली सुनवाई 8 जुलाई के, महीं सुप्रिम पोर्ट ले दो नई आचिका हैं, पुरानी आचिका से जोड़ती हैं, आचिक और शीट पे नहीं अब्जर हुआ, लेकिन जजज ने ये कहा कि, यूर प्लेइंग विद हेल्थ, आफ तो कंट्री, जो ये एक्जाम कैसे कैसे त्यारी होते हैं, ओनरेबल जजज ने ये भी एड्रेस किया कि उनको पता है, कि कितनी मुश्कुल से ये जो सूरेंट से हो त्यारी करते हैं, जाते जाते ओनरेबल जजज ने ये भी एड्रेस किया, कि ये वन फिक जो आप आए हैं, कि वन फिक फाइव सिक्स थ्री स्टूडेंट्स का टाइम लॉस हुआ था, वो किस बेसिस पे आप कहा रहे हैं, आज एंटिय को बहुत फटकार पड़ी है, ह आनकी ओर्डर स्टूड़ी को